अच्छा तो प्रॉब्लम नंबर फोर में हमने क्या करना है, calculate the answer up to appropriate number of significant digit. ठीक है, तो ए में जाने से पहले मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हिंट्स देता हूँ कि हमेशा ही जो आपका फाइनल आंसर होगा, हमेशा जो हमारे पास फाइनल आंसर होगा वो आपने क्या करना होगा, रिड्यूस्ड, आपने रिड्यूस करना होगा to least precise data, to least precise data. ठीक है, ये मेरे कहने का मतलब ये है कि आपने एट द एंड जब कैलकुलेशन कर ली किसी नंबर्स को, आपने let suppose A B C को ऐड कर दिया या A divided by B plus C कर दिया या A multiply B then divided by C कर दिया, वट एवर आपने कर दी, तो आपका जो फाइनल आंसर यहाँ पे डी आएगा ना, तो डी के जो सिग्निफिकेंट फिगर्स होते हैं वो आपने फिर चेक करना होगा कि ए बी सी जिसमें सबसे ज़्यादा कम होगी, सपोज इसमें थ्री है, इसमें फाइव है, इसमें सिक्स है, तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर के सिग्निफिकेंट फिगर भी थ्री होनी चाहिए। लीस्ट, लीस्ट आपने अपने जो गिवन डेटा है उसमें चेक करना है कि किसका सबसे कम है, तो फिर आपने अपने फाइनल आंसर के बाद सपोज इसमें ए में फोर था, बी में भी फोर था, सी में भी फोर था, तो आपके डी में क्या होगा, फोर ही होगा। अगर इसमें टू था, इसमें फाइव था, इसमें सेवन था, तो इधर क्या होगा, टू ही होगा। ठीक है कि नहीं, मैं आपका reduce to least precise data, समझ गए। चलो अब आते हैं ए को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो ये तो सिंपल सा है, आपने सारी इस वैल्यूज़ को कैलकुलेटर में दे दो और कैलकुलेटर से इसको सॉल्व करो। कैलकुलेटर से नहीं कर सकते, नहीं है तो two four six point two four, two thirty eight point two seven eight, ये ज़ीरो हो गया, और ninety eight point three zero zero, तो कर लो तो एट वन वन, तो this is equal to eight point आठ आठ सोलह बाईस दो दो छः, so this is nine eight one five, so five eight two point eight one eight, ये हमारे पास फाइनल आंसर आ गया। तो हमारा जो सोल्यूशन है तो five eight two point eight one eight. अच्छा, अब यहाँ पे देखो हमारे पास इसमें आफ्टर डेसिमल थ्री है, इसमें आफ्टर डेसिमल टू है, इसमें आफ्टर डेसिमल वन है, तो मैंने आपको बताया था ना कि आफ्टर the decimal कितने सिग्निफिकेंट फिगर में आपका आंसर होना चाहिए, तो वन। तो अब मैंने क्या करना है, राउंड ऑफ कर लो तो एट को ख़त्म कर जाओ, तो five eight two point eight, eight को ख़त्म कर लिया तो चूँकि ये फाइव से ज़्यादा है तो ये टू हो जाएगा, तो फाइव एट टू पॉइंट, अब टू को ख़त्म करो तो ये फाइव से कम है तो फिर उसको एज it is ख़त्म करो, so five two eight, five eight two point eight, this is my required answer. ठीक है, तो अभी आते हैं सी पार्ट पे। सी पार्ट में हमने क्या कहा है, कहा है कि हमें सी पार्ट में क्या दिया है, two point six six, two point six six cross ten power four minus one point zero three cross ten power three. अच्छा, इस किस्म के सॉल्व प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले अब देखो कि ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। तो आपने पहला स्टेप क्या करना होगा इसमें, यहाँ पे टेन पावर फोर है, टेन पावर थ्री, तो आपने सबसे पहले पावर्स को बराबर करनी है। ठीक है, अगर इसके पावर्स बराबर नहीं है तो फिर आपको सॉल्व करने में बहुत टाइम लग जाता है। तो सबसे पहले आपने पावर को बराबर करना होगा, तो या इसको थ्री बनाए और या इसको फोर बनाए, एक तो करना होगा। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस तरह कर रहा हूँ ना, मैं चलो इसको थ्री बना देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा two point six six cross ten cross ten power three minus one point zero three cross three power three. अच्छा, अब आते हैं two point six cross ten तो twenty six point six cross ten power three minus one point zero three cross ten power three. ठीक है, आप टेन पावर थ्री कॉमन है ले लो, बाहर कर दो, तो twenty six point six minus one point zero three और टेन पावर थ्री को मैंने कॉमन कर दिया। अब इसकी वैल्यू इससे निकाले तो ये हमारे पास आ जाएगी टू पॉइंट, सॉरी सॉरी ये आ जाएगी हमारे पास twenty five point, twenty five point five seven आ जाएगी, twenty five point five seven multiply ten power. तो ये हमारे पास आ गया। अब ठीक है, हमारे पास ये जो है ना, अगर हमने इसको सिग्निफिकेंट फिगर में गया, सिग्निफिकेंट फिगर के बाद हमने जो वो, अ, फिर हमने क्या करना होगा, साइंटिफिक नोटेशन में लिखना होगा। तो साइंटिफिक नोटेशन में इस तरह होता है कि हमेशा ही नंबर के बाद आपने पॉइंट करना होगा। ठीक है, पॉइंट या डिसिमल के लेफ्ट हैंड साइड पे सिर्फ एक ही नंबर होना चाहिए। चूँकि यहाँ पे दो है तो मैं इसको इधर लेके आ रहा हूँ, तो हो जाएगा two point five five seven cross ten power four. तो ये हमारे पास आंसर हो गया। अब क्या करना है, हम आते हैं वापस अपने क्वेश्चन पे आते हैं, तो हमारे पास क्वेश्चन में यहाँ पे क्या थे, डेसिमल के बाद दो थे, यहाँ पे भी डेसिमल के बाद दो है, तो हम भी यहाँ पे डेसिमल के बाद दो करते हैं। तो टू पॉइंट फाइव सेवन को ख़त्म करते हैं, तो चूँकि ये फाइव से ज़्यादा है तो इधर एक जगह, तो two point five six cross ten power four. So this is my answer.